नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अदिति शर्मा। स्वागत है आप सभी का Film Window में। हाजिर हूं आप सभी के लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर। लेकिन उससे पहले अगर आपने नहीं किया है मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो तो जल्दी से कीजिए। अदिति पियो के नाम से मौजूद हूं, आप फॉलो कर सकते हैं। तो लो जी, आखिरकार एक लंबी चौड़ी लिस्ट निकलकर सामने आई है। और लिस्ट क्या है? लिस्ट है उन कंटेस्टेंट्स की जो हो गए हैं इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट। तो अगर बात की जाए कि आखिरकार वो नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट्स कौन-कौन से हैं लॉकअप के, जी हाँ, लॉकअप के वो कंटेस्टेंट्स हैं पायल, तहसीन, शिवम, पूनम और साइशा। यहाँ पर किसको कितने वोट्स आ रहे हैं चलिए आइए आपको बता देती हूँ वो भी। लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूंगी कि अगर देखा जाए तो मुनव्वर जो है वो सबसे ज्यादा फेवरेट कंटेस्टेंट बने हुए हैं लॉकअप के। मुनव्वर को बहुत ज्यादा प्यार मिल रहा है, बहुत ज्यादा सपोर्ट मिल रही है और साथ ही मुनव्वर के लिए बहुत सारे वोट्स भी आ रहे हैं दोस्तों। मुनव्वर को लोग वोट कर रहे हैं, वो चाहे इस नॉमिनेटेड लिस्ट में हो या नहीं, लेकिन फिर भी लोग तकरीबन 40% वोट जो है मुनव्वर को मिल रहे हैं। वहां पर दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पूनम को 18% और यहाँ पर तहसीन और शिवम, तहसीन को 16% और शिवम को 11%। तो मतलब कहीं ना कहीं इन लोगों को लोग पसंद कर रहे हैं। अब अगर बात की जाए कि आखिरकार जो जो लोग नॉमिनेट हुए हैं उनको कितने परसेंट वोट्स आ रहे हैं, तो पायल रोहतगी की अगर बात की जाए तो 8% वोट उनको आ रहे हैं। साइशा की अगर बात की जाए तो 3% वोट्स जो है वो साइशा को मिल रहे हैं। अंजलि अंजलि अरोड़ा जो फिलहाल अभी नॉमिनेटेड नहीं है, लेकिन अंजलि कुछ खास जो है वो लोगों का दिल जीत नहीं पा रही। तो नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट्स की बात करते हैं। यहाँ पर नॉमिनेटेड हुए हैं शिवम, तो शिवम भी कहीं नहीं जाने वाले दोस्तों, आपको मैंने बताया कि कितने परसेंट वोट उनको आ रहे हैं। तहसीन भी कहीं नहीं जाने वाले। पायल रोहतगी 8% वोट्स हैं। उसके बाद पूनम पांडे भी कहीं नहीं जाने वाली। अब देखा जाए तो इन चारों में सबसे वीक लग रही है साइशा। साइशा जिनको सिर्फ 3% वोट यहाँ पर मिल रहे हैं। तो देखते हैं आखिरकार किसका एविक्शन होता है और कौन इस बार इस लॉकअप को टाटा बाय बाय कर देता है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में और ज्यादा अपडेट्स के साथ।